Welcome to Military Paathshaala. I am professor DN Maurya. आज का टॉपिक है जुलाई 2024 से डीए कितना बढ़ेगा। तो जून 2024 का index all India consumer price index for industrial worker आ चुका है। इसे कल ही लेबर ब्यूरो, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के अंडर आती है, उन्होंने जारी किया है। तो अब इसका कैलकुलेशन कैसे करेंगे जुलाई 2024 के डीए के लिए। जनरली आप क्या देखते हैं most of the cases YouTube पर कि एक टेबल आपके सामने दिखाया जाएगा, उसमें हर महीने का इंडेक्स डाला जाएगा और आपको फाइनल फिगर दिखाया जाएगा कि डीए इतना परसेंट बढ़ा। लेकिन वो फिगर डालने के बाद, पर्टिकुलर मंथ का इंडेक्स डालने के बाद, वो अंदर उसके कैलकुलेशन क्या होता है, मैं इस वीडियो में आपको ये डिटेल में बताना चाहूँगा। तो वह वीडियो देखने के बाद आप कैलकुलेशन खुद कर सकते हैं, किसी का भी ये कैलकुलेशन या किसी का भी यूट्यूब का वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अभी मोटे-मोटे तौर पर टेबल को स्टार्ट करने के पहले मैं ब्रीफ करता हूँ कि मोटे तौर पर हमको चार पांच चीज़ें मालूम होना चाहिए। पहला कि जो बेस ईयर है वो सेवन सी पी सी से स्टार्ट होता है। सेवन सी पी सी कब आया था? वन वन टू थाउजेंड सिक्सटीन। तो अभी जो डीए का बेस ईयर है वह वन वन टू थाउजेंड सिक्सटीन है, न कि वन वन टू थाउजेंड वन है जो कि पहले लिया जाता था। नंबर टू, हर महीने के सीपीआई को पिछले एक साल के एवरेज इंडेक्स से कंपेयर करते हैं। यह नॉर्मल महंगाई में क्या होता है, हम लोग कंपेयर करते हैं मंथ टू मंथ, जून 2024 विसाविस जून 2023, तो कितना बड़ा है। तो यहाँ पर डीए के लिए ऐसा कैलकुलेशन नहीं होता है। इस महीने का इंडेक्स जो है हम कंपेयर करेंगे लास्ट वन ईयर के एवरेज के साथ। इसका मतलब कि लास्ट वन ईयर क्या हुआ, जून 2024 एंड बैकवर्ड 11 मंथ। इसका मतलब मई 2023 से लेके जून 2024 तक का इंडेक्स आपके पास होना चाहिए। तो फिर इसका हम सबको क्या करते हैं, मंथ वाइज जो इंडेक्स है उसको 2.88 से मल्टीप्लाई करते हैं। 2.88 एक जो है लिंक फैक्टर है, क्योंकि हमको इसको लेके जाना है 2001 के लेवल पर। सो जो 2024 का मंथली इंडेक्स आएगा उसको 2.88 से मल्टीप्लाई करेंगे हर इंडेक्स को, और वो हमें लेके जाएगा 2001 के लेवल में। वहाँ पर कुछ डेसिमल फिगर आएंगे हर महीने के वन टू ट्वेल्व मंथ, उसको हम राउंड अप करते जाएंगे, डेसिमल निकालते जाएंगे या उसको अपवर्ड करता जाएगा, more than point five one, less than point five zero zero, इस तरह से हम उसका जो है राउंड अप करेंगे और आपके पास 12 फिगर हो जाएगा।
इस 12 फिगर को हम एवरेज करेंगे, डिवाइड बाई 12, वो आपको एवरेज मिल जाएगा। तो जून 2024 का जो इंडेक्स है हम उसको इसके साथ कंपेयर करेंगे और पता करेंगे कि कितना बढ़ा हुआ है, डीए कितना बढ़ना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, फार्मूला यूज करेंगे लास्ट में। तो फार्मूला क्या है डीए कैलकुलेशन के लिए, DA increase in percentage is equal to average of last 12 month index minus 2.61 divide by 2.61 multiplied by 100। तो इसमें 2.61 क्या है, क्योंकि हमारा डीए 2001 से नहीं स्टार्ट है, हमारा जो डीए स्टार्ट है वह 1/1/2016 से स्टार्ट है। तो हमने पूरा अभी इंडेक्स क्या किया था, 2001 के लेवल में लाया था, लेकिन जो डीए हमको 2016 से मिल रहा है तो इसलिए हम उसको जो उस समय का जो बेस लेवल है वह 2.61 के बराबर है, ऑलरेडी प्री कैलकुलेटेड है सेवन सी पी सी के बाद, तो हर महीने हम 2.61 से माइनस करते हैं। तो फाइनल फार्मूला होगा average of last 12 month index minus 2.61 divide by 2.61 into 100। तो जो फिगर आएगा, लेट अस से फिगर आता है 53.50। तो यहाँ पर हम राउंड अप करेंगे। यहाँ पर राउंड अप का मतलब होता है कि जो डेसिमल फिगर है उसको हम छोड़ देते हैं, सिर्फ जो है राउंड फिगर लेते हैं, होल नंबर लेते हैं। डेसिमल फिगर में 0.1 हो, 0.2 हो या 0.9 हो, वो सब जो इग्नोर किया जाता है और सिर्फ राउंड अप फिगर लिया जाता है, होल नंबर लिया जाता है। तो अगर 53.5 मान लो आता है तो 0.5 को हम इग्नोर करेंगे और 53% हमारा डीए जो है जून 2024 तक बनता है। इसमें से ऑलरेडी हमको 50% जो पहले मिल चुका है, that is in the month of January from 1/1/2024। तो बैलेंस क्या होगा, 53 माइनस 50 इक्वल टू 3, तो 3% डीए जो है बढ़ेगा। ये हमारा मोटा-मोटा बता रहा हूँ। अब चलते हैं हम डिटेल कैलकुलेशन में और देखेंगे कि एक्चुअल कैलकुलेशन में डीए कितना बढ़ रहा है और कितना डीए हमको with effect from one one two thousand, sorry, with effect from one seven two thousand four मिलने वाला है। तो मैं अभी आपको कैलकुलेशन दिखाऊंगा डीए जुलाई 2024 से कितना बढ़ेगा। तो DA with effect from 1 July 2024। Left side first column में मैंने मंथ डाला है, ऑल द 12 मंथ, 12 महीने के स्टैटिस्टिक्स चाहिए। तो जुलाई 23, जुलाई, फिर अगस्त 23, सितंबर 23, अक्टूबर 23, नवंबर 23, इस तरह से लास्ट का है जून 2024। ये 12 महीने का हमने फिगर लिया है। इधर इंडेक्स बेस ईयर 2016, यह जो कि लेबर ब्यूरो जारी करता है मंथ बाई मंथ, तो जुलाई में जारी हुआ था 139.7। इसको हम 2.88 लिंक फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे और मल्टीप्लाई करके बेस ईयर 2001 में लाएंगे तो 402.34 हो गया। इसको राउंड अप किया, 0.34 निकल गया तो 402 हो गया। इसका डीए कैलकुलेशन उस समय हुआ था 47.14। इसका मतलब जुलाई 2023 में यह डीए का वैल्यू 47.14% था। अभी हम अगले महीने में देखेंगे, अगस्त 2003 में, अगस्त 2023 में बेस इंडेक्स 2016 का 1.139.2 डिक्लेयर किया था लेबर ब्यूरो ने, मल्टीप्लाइड बाई 2.88 ये 400.9 हो गया, राउंड अप किया 401 हो गया। इसी तरह सितंबर में 137.5 जो इंडेक्स था मल्टीप्लाइड बाई 2.88 390 point three ninety six point zero zero तो 396 ले लिया। अक्टूबर का इसी तरह से हमने मल्टीप्लाई किया और हमको मिल गया 399। नवंबर का जो इंडेक्स मिला था लेबर ब्यूरो से उसे 2.88 से मल्टीप्लाई किया, हमको मिल गया 401। दिसंबर का भी 138.8 था, मल्टीप्लाई किया 2.88 से 399.74 मल्टीप्लाई किया, सॉरी इसको राउंड अप किया टू द नियरेस्ट फिगर तो 0.74 से 400 हो गया। जनवरी 2024 400 हो गया, फरवरी 2024 401 हो गया, मार्च 2024 400 हो गया। अप्रैल का हमने फिगर लिया तो मल्टीप्लाई करने के बाद राउंड अप किया 401 हो गया। मई 2024 का फिगर हमने लिया, मल्टीप्लाई किया 403 हो गया। यहाँ तक का डीए जो आया था 52.91% था। अभी हम देखते हैं कि जून का डीए कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो जून का फिगर आ गया इंडेक्स 141.40, अभी कल रात को आया है। 2.8 से मल्टीप्लाई किया 407.23 मिला, 0.23 को ड्राप किया हमने तो राउंड अप हो गया 407। तो ये फिगर क्या होगा ये हमें कैलकुलेट करना है। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, हम पहले इस 12 मंथ का जो राउंड ऑफ फिगर है इसको हम ऐड करेंगे तो हमको मिल गया 4811। फिर इसका हम एवरेज लेंगे तो एवरेज फॉर 12 मंथ इसको हम 12 से डिवाइड करेंगे तो हमको फिगर मिलेगा 400.92। अभी फार्मूला यूज करेंगे, डीए कैलकुलेशन का फार्मूला है last 12 month average minus two sixty one point four. यह जो बेस ईयर का इफेक्ट है इसको फिटमेंट फैक्टर बोलते हैं। तो सेवन सी पी सी में हमेशा किसी महीने का डीए कैलकुलेट करेंगे तो 261.4 से माइनस करना पड़ता है। तो 12 month average minus two sixty one point four divide by two sixty one four multiplied by hundred ये परसेंटेज में आएगा। तो इसका कैलकुलेशन क्या हो गया, ट्वेल्व मंथ एवरेज क्या है? Four hundred point nine two minus two sixty one point four zero divide by two sixty one point four zero into hundred, ये हो गया fifty three point three seven percent. इसको राउंड अप करेंगे, राउंड अप का मतलब कि डेसिमल को ड्रॉप कर देंगे तो ये हो गया फिफ्टी थ्री परसेंट। तो ऑलरेडी हमको क्या मिल रहा है? फिफ्टी परसेंट डी ए मिल रहा है with effect from one one two thousand twenty four. So hence balance क्या होगा? Fifty three minus fifty, this is going to be three percent D A hike. तो हम क्या करेंगे, अभी यहाँ पर हम डाल सकते हैं कि D.A.hike जो है fifty three point three seven percent, ये जो है हमारा कैलकुलेशन आया और हम इसको राउंड अप करेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टी थ्री परसेंट। इसका मतलब हमारा डीए जो है तीन परसेंट बढ़ेगा। यह हमको गवर्नमेंट का कैबिनेट मीटिंग होगा मोस्टली सितंबर में, उस समय अनाउंस करेंगे और उसके बाद हमको डीए मिलेगा हर महीने एरियर्स के साथ में। जो लोग चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं उनसे निवेदन है मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then bye bye.